यमुना बेतवा में छोड़ा गया 15 लाख क्यूसेक पानी, हमीरपुर में 4 मीटर तक बढ़ सकता नदियों का जलस्तर, तटवर्ती इलाकों में बाढ़ का खतरा। हमीरपुर से होकर गुजरने वाली यमुना और बेतवा में बाढ़ का खतरा अभी टला नहीं है। इस वक्त छोटी छोटी नदियां भी उफान पर हैं। इसी बीच हमीरपुर प्रशासन ने अलर्ट जारी करते हुए बताया कि अन्य प्रदेशों में हुई मूसलाधार बारिश से डैम उफना गए हैं, इसकी वजह से उनका पानी निकाला जा रहा है। इस पानी से नदियों का पानी तीन से चार मीटर बढ़ने के आसार हैं। ऐसे में नदियां खतरे के निशान को पार कर सकती हैं। हमीरपुर से तीन बड़ी नदियां यमुना, बेतवा और केन गुजरती हैं। कुछ ऐसी नदियां भी हैं जो 11 महीने सूखी रहती हैं लेकिन बरसात में उफान मारती हैं। प्रशासन ने आज जो अलर्ट जारी किया है उसके अनुसार लगभग चार लाख क्यूसेक पानी माताटीला डैम से डेढ़ लाख क्यूसेक पानी लहचूरा डैम से बेतवा नदी में छोड़ा गया है, तो वही धौलपुर से 10 लाख क्यूसेक पानी यमुना में छोड़ा गया है। दोनों नदियों में छोड़े गए 15 लाख क्यूसेक पानी की वजह से नदियों का जलस्तर तीन से चार मीटर बढ़ेगा और खतरे के निशान को पार कर जाएगा। प्रशासन ने यह भी बताया कि यमुना का खतरे का निशान एक सौ तीन दशमलव छह तीन है। फिलहाल यह 100 मीटर के ऊपर बह रही है, जबकि बेतवा का खतरे का निशान एक सौ चार दशमलव पाँच चार है, जबकि अभी यह एक सौ एक के ऊपर बह रही है। अगर इन दोनों नदियों के जल स्तर को देखा जाए तो अगले दिन तक दोनों नदियां खतरे के निशान को पार कर जाएंगी। प्रशासन ने हमीरपुर से होकर गुजरने वाली तीसरी नदी केन के बारे में भी बताया है कि यह खतरे के निशान से एक दशमलव छह सात मीटर ऊपर बह रही है। प्रशासन ने फिलहाल अभी जिले के किसी भी क्षेत्र के प्रभावित होने से इनकार किया है, जबकि छोटी नदियां चंद्रावल, धसान और बिरमा नदी भी इस समय उफान मार रही हैं। कई जगह पानी रपटे के ऊपर से बह रहा है। ऐसे में प्रशासन ने नदियों के पास न जाने की सलाह दी है।